Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Central Selection Board of Constable Bihar की बिहार फायर सर्विस में फायरमैन का जो एडमिट कार्ड है वो आपका जारी हो गया है और आप इसका जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिहार पुलिस फायरमैन रिक्रूटमेंट जो कि एडवर्टाइजमेंट है zero one slash two thousand twenty one, इसका एडमिट कार्ड आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर भी आपको इसका अप्लाई का लिंक, मतलब जो एडमिट कार्ड का लिंक है वो आपको मिल जाएगा। अब एडमिट कार्ड के लिंक पर जाने के बाद फ्रेंड्स आप इसमें कैसे आप यहाँ पर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में है हम बात करेंगे इस वीडियो में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SBCRIBE नहीं किया है, SBCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहां पर आप देख रहे होंगे आपको एक लिंक मिलता है download zero one slash two thousand twenty one written exam admit card का। तो आप यहां पर इस लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आपसे कहा गया है जो रजिस्टर कैंडिडेट है या तो अपने रजिस्ट्रेशन आईडी को आप दे सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल नंबर को दे सकते हैं। इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को आप यहां पर फिल करेंगे, आपकी डेट ऑफ बर्थ आप यहां फिल करेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे और उसके बाद आप यहां से सबमिट कर देंगे। तो बेसिक जानकारी है जो कि आपको फिल करनी होगी। रजिस्ट्रेशन नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, और एक कैप्चा कोड डालकर ही आपको यहां पर सबमिट करना होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन आईडी आपको यहां पर मिल जाएगा। इसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा download written exam admit card का, तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना है अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर देखिए केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती Bihar Patna recruitment for fireman advertisement number zero one slash two thousand twenty one का रिटन एग्जामिनेशन एडमिट कार्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहां से आप अपनी जो डिटेल्स हैं वो वेरीफाई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं और अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको सेंटर मिल जाएगा, नीचे आने पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको मिल जाएगा और रिपोर्टिंग टाइम मिलेगा और टाइम ऑफ एग्जाम मिलेगा। तो आपका जो एग्जाम है वो इस टाइम पर होगा, पर आपको एग्जाम सेंटर पर इस समय कम से कम रिपोर्ट करना होगा। अब जो ई प्रवेश पत्र है ये आप इसकी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और बिना प्रवेश पत्र के आपको यहाँ पर अंदर एंट्री नहीं मिलेगी। परीक्षा केंद्र में अपने साथ एक वैध फोटो पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र means voter ID, driving licence, कोई भी अपने पास एक रखें। और आपका जो एग्जाम टाइम स्टार्ट होगा उससे पहले फ्रेंड्स जैसे आपको दिया गया है दस बजे आपका एग्जाम टाइम है तो नौ चालीस के बाद आपको परीक्षा कक्ष में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इसलिए जो रिपोर्टिंग टाइम है उस पर आप पहुंच सकते हैं। इसके बाद आपकी जो उपस्थिति पत्रक है उस पर हिंदी व अंग्रेजी में आपका हस्ताक्षर आपको करना होगा और जो परीक्षार्थी अंगूठा निशान व फोटोग्राफी नहीं देंगे उनको इस प्रक्रिया में भाग लेने नहीं दिया जाएगा। तो वहां पर अपने सिग्नेचर, आपके अंगूठा के निशान और फोटोग्राफ लिया जाएगा जो कि आप वहां पर देंगे।
इसके बाद कोविड नाइन्टीन के संदर्भ में निर्देश आपको दिए गए हैं। यहाँ पर अपने जो मास्क है वो आप लगा कर जाएंगे और इसके अलावा आपको यहाँ पर सिग्नेचर भी करना होगा। हमेशा मास्क लगाएं, कोरोना को हराएं, जो कि टैगलाइन आपको यहाँ पर दी गई है। तो ये जो आपका एडमिट कार्ड है ये जारी हो गया है। अगर आपने अप्लाई किया है इस नोटिफिकेशन के लिए, इस वैकेंसी के लिए, तो अपने एडमिट कार्ड को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.